हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल आप सभी के। आज के वीडियो में अपन देखने वाले हैं और उम्मीद आपको दिख भी रहा होगा कि आम में फ्लोरिंग होती है। वैसे क्वेश्चन भी पुटअप अच्छा होता है यहाँ से कि आम में फ्लोरिंग का टाइम क्या है, तो यहाँ पर फरवरी मंथ रहता है। प्रॉब्लम्स ये आती है कि आम में जो फ्लावर होते हैं वो किसी न किसी कारणवश झड़ जाते हैं। कारण क्या होता है, सबसे पहले मैं इसके रीजन की बात करूं तो हाई टेम्परेचर हो सकता है, लो टेम्परेचर भी हो सकता है और इसके साथ में पोल्यूशन का कारण भी हो सकता है। पोल्यूशन के कारण भी ऐसा होता है। मेनली इसमें टेम्परेचर का सबसे बड़ा रीजन होता है। ठीक है, यहां तक हो गया। लेकिन इसका बचाव अपन कैसे करें ताकि ये जो फ्लावर है वो कम से कम झड़े। तो दोस्तों इसमें दो तीन रीजन है, आप इसका ये उपाय कर सकते हैं, इससे बचाव काफी होता है। सबसे पहला इसमें कारण आता है प्यारे दोस्तों कि दो gram N A A naphthalene acetic acid को 100 लीटर पानी में मिक्स करके आप आम के प्लांट पर स्प्रे कर सकते हैं। दूसरा रीजन 45 एम एल प्लेनोफिक्स और उसके साथ में आप ले सकते हैं 2 किलोग्राम यूरिया। दोनों को आप मिक्स करोगे, मिक्स करने के बाद उसको 100 लीटर पानी में मिलाओगे। फिर इसका क्या कर सकते हैं, आम के पौधे पर छिड़काव कर सकते हैं। पहला छिड़काव कर दिया, इसके बाद दूसरा छिड़काव अपन 15 से 20 दिन के बाद कर सकते हैं। इससे आम के जो फूल हैं वो झड़ने में काफी कम हो जाएंगे। ऐसी खूबसूरत जानकारियां लेने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।